नमस्ते everyone, welcome back to the new video. मैं हूं आपका दोस्त निखिल और आ गया हूं लेके एक और नई वीडियो, एक और बहुत ही important video on the EV space. तो आपने जैसा मेरा टाइटल और थंबनेल में देख लिया है, ये होने वाली है which is the best insurance for you, but not just the best insurance for you, but as an EV owner हमें कौन-कौन सी पॉइंट को कंसिडर करना चाहिए before we go ahead and buy an EV, वो इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूं। सो वीडियो इंटरेस्टिंग होगी, इंफॉर्मेटिव होगी, आपके लिए होगी। अगर आप एक EV खरीदने की सोच रहे हो या अपने इंश्योरेंस को रिन्यू करने की सोच रहे हो तो ये वीडियो हेल्पफुल हो जाएगी। अगर अच्छी लगी तो उसे एक लाइक जरूर से कर देना। चैनल में नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, then please do subscribe and do hit the notification bell so that we get you a lot many more videos in future. On that note, let's quickly get started. Let's get going. So चलो गाइस, कुछ एक चीजें समझना बहुत जरूरी है। इंश्योरेंस कंपनी तो सिलेक्ट करना आसान है गाइस, जो बेस्ट कवरेज दे दे, जो बेस्ट, अ, प्रीमियम दे दे, उसे हम सिलेक्ट कर लेंगे। और मैंने पर्टिकुलरली किसको सिलेक्ट किया है या किसको शॉर्टलिस्ट किया है वो मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा। इंपॉर्टेंट क्या है गाइस कि ये समझना जरूरी है कि हम जिस इंश्योरेंस कंपनी को सिलेक्ट कर रहे हैं हमारे EV, स्पेसिफिकली EV के लिए, उस पर कुछ एक चीजें हैं जो मस्ट होनी चाहिए आपके इंश्योरेंस प्रीमियम में, वो कवर्ड होनी चाहिए, उस पर डिस्कस करते हैं। देखो, there are some things which are non negotiable, वो तो हर कंपनी में होनी चाहिए, कैशलेस होनी चाहिए। आपके जो करीबी सर्विस सेंटर्स हैं वो उनके इंपैनल्ड सर्विस सेंटर्स का पार्ट होना ही चाहिए। Natural disaster and all that में गाड़ी की जो कवरेज है वो होनी ही चाहिए, और अपना जो, अ, अनलिमिटेड क्लेम जो है वो अपने को मिलना ही चाहिए। प्लस आपको ये जानना जरूरी है कि अपना क्लेम का जो, अ, फी जो होती है, प्रोसेसिंग फी, वो कितनी है, 1000 से 1500 होनी चाहिए, उसके ऊपर नहीं होनी चाहिए। ये सब नॉन नेगोशिएबल है। इन सबको मैंने कॉमन रखा है मेरे तीनों, I have selected top 3, मैंने तीनों के तीनों इंश्योरेंस कंपनीज में ये चीजें कॉमन पाई। अब आ जाते हैं काम की बात पे कि एज एन EV हमें क्या-क्या कंसिडर करना चाहिए। सबसे पहले बैटरी एंड मोटर प्रोटेक्ट। मेरे हिसाब से बैटरी एंड मोटर प्रोटेक्ट जो कंपनी आपको बोलती है अलग से एड ऑन लेने की जरूरत नहीं है, it is a part of your base policy which is the zero depreciation policy is a green signal. कोई भी कंपनी अगर बोलती है कि बिसाइड्स द जीरो डेप्रिसिएशन आपको एक बैटरी एंड मोटर प्रोटेक्ट अलग से लेना पड़ेगा, that's a red flag for me altogether. Let me know what you think in the comment section. Point 2 है अपना 360 डिग्री कवरेज मुझे मिलनी चाहिए। फॉर एग्जांपल, मैं गाड़ी चला रहा हूं, सामने वाले ने सडनली ब्रेक मारा, मेरे सामने एक्सीडेंट हुआ, रेयर एंड हुआ, दो पार्ट जो है गाड़ी के डैमेज हुए हैं, क्या वो 360 डिग्री कवरेज में आएगी या फिर वो कंपनी बोल देगी हम सिर्फ एक साइड का इंश्योरेंस देंगे? तो ये क्लैरिफिकेशन आपको ले लेना बहुत जरूरी है।
देखो गाइस, होता क्या है, हम जब गाड़ी खरीदते हैं, जब हम अपने डीलरशिप के पास जाते हैं, वहां पर वो एक फियर इंड्यूस कर देते हैं कि सर हमसे लो वरना बाद में इंश्योरेंस मिलने में बहुत झमेला होगा। आप मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में, have you face this और नॉट, कि वो एक डर घुसा देते हैं कि देखो सर फिर बाद में बैटरी पे कुछ प्रॉब्लम हुआ तो हम कुछ नहीं कर सकते या मोटर पे या कुछ। बिल्कुल बकवास है वो, बिल्कुल विश्वास मत करना। So much so you can be very stern with them and tell them not to give you misleading information. Dealership और सर्विस सेंटर का काम है आपको सर्विस देना। आपकी गाड़ी जिस भी कंडीशन पे आई हो, एक्सीडेंटल हो या तो कोई मैलिशियस इंसिडेंट का पार्ट हो या जो भी हो, उनका काम है सर्विस देना। उनको सर्विस के बदले में पैसे मिलने चाहिए, या तो पैसे आप दोगे या वो पैसे कंपनी देगी। तो आपका काम है ये सिलेक्ट करना कि जो कंपनी देगी वो कंपनी अच्छी हो, और उसी के लिए हम ये वीडियो बना रहे हैं। सो डीलरशिप से ही इंश्योरेंस लेना कोई जरूरी नहीं है। अगर वो अच्छा रेट दे देते हैं तो अच्छी बात है। जनरली देखो स्कैम क्या है कि वो मतलब चालीस हजार का फॉर एग्जाम्पल प्रीमियम के लिए वो सेवेंटी थाउजेंड आपको कोट करेंगे और फिर लाते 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 पैंतालीस हजार लेके आएंगे। यार ये क्या मतलब हुआ? I don't understand that. You let me know if you can wrap your head around this scam which is going on. This is very very wrong. So as I was saying कि जस्ट बी वेरी अवेयर कि अगर आपको कोई डीलरशिप बोल रही है तो मत फंसो, मत फंसो उसमें। बाहर से लेना चाहते हो बाहर से लो। 360 डिग्री का हमें बता दिया, मल्टीपल पार्ट्स। अभी कोई कोई कंपनी क्या होती है बड़ी स्मार्ट होती है, बोलती है सर जीरो डेप्रिसिएशन में 100% कवरेज आपके पार्ट्स पे, बट एट अ टाइम अगर दो तीन पार्ट्स प्रॉब्लम हो गए तो बोलती है नहीं सर इस क्लेम में हम सिर्फ इसी पार्ट का देंगे। तो ये आप क्लियरली उनको पूछ लेना, भैया मल्टीपल पार्ट्स को आप कवर करते हो कि नहीं करते हो। Once again battery and motor का अलग से एड ऑन कायदे से नहीं मिलना चाहिए। सो, जिस कम, जो कंपनी आपको बोल रही है या वो देंगी आपको as a part of the zero dep, वो कंपनी से लिखित ले लो, take it in writing so that it covers you, you have that peace of mind. अब देखो, अब आ जाते हैं एड ऑन्स पर। तो एड ऑन्स का बड़ा सिंपल है, they have a list of add ons. मतलब क्या नहीं देते हैं वो एड ऑन्स में जो मेरे हिसाब से जरूरत नहीं है। So you be aware, you be the best जज when you are shopping for your insurance. आप देख लो क्या चाहिए नहीं चाहिए। मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट एड ऑन होते हैं नंबर 1, रिटर्न टू इनवॉइस। सबसे इंपॉर्टेंट है वो, क्योंकि कल को अगर मेरा सेकेंड ईयर थर्ड ईयर है इंश्योरेंस का, तो मेरी ऑलरेडी 25-30% डिप्रिशिएट हो गई। तो return to invoice is an absolute must. You can let it go, you can still take it, take a chance on year number 1, but on year number 2 and 3 and onwards must have RTI.
The next thing I believe is the tyre protect. हाँ, कभी-कभी होता है कि एक्सीडेंटली टायर अगर डैमेज हो जाता है तो टायर प्रोटेक्ट, की प्रोटेक्ट, ये सब ज़्यादा महंगे भी नहीं होते हैं, it's a good to have. तो ये मैं शायद से लूंगा बिकॉज एक कंपनी है जिसकी <laughs> मैं बताऊंगा आपको लास्ट में, वो एक पैकेज दे रहे हैं कि अगर road side assistance, tyre, key and out station में कहीं फंसो तो वहां पे रहने का खर्चा, होटल एंड ऑल दैट का एक एक हजार रुपए लेते हैं, वो उस प्रीमियम में ऐड कर देते हैं, तो वो फिर भी सेंस बनता है। तो यू बी द बेस्ट जज, आप देखो कि एड ऑन्स में क्या क्या है। तो मैं इससे ज्यादा कुछ और कोई एड ऑन में मैं कंसिडर नहीं करता हूँ, बड़ा सिंपल है मेरे लिए। आप देख लो कि आपको कौन सा सही है, बट आरटीआई मेरे नॉलेज में, मेरे सजेशन में is a must. Return to invoice तो होना ही चाहिए। रोड साइड असिस्टेंस आप फिर भी लेट गो कर सकते हो, कोई अगर आला कार्ट में आपको दे रहा हो, क्योंकि देखो कंपनी आप जिस मैन्युफैक्चरर से ले रहे हो वो ऑलरेडी आपको रोड साइड असिस्टेंस तो देगी। और कंपनीज आजकल जो जनरली जो the MGs and the Tatas, Mahindras and Hyundai, Kia, इनकी नेटवर्क सिस्टम अच्छी है, so you don't, I don't think you need to worry much about it. <laughs> एक एड ऑन है, एक एड ऑन है जिसको EV गाड़ियों में तो नहीं लेना चाहिए, वो है कंज्यूमेबल्स। EV गाड़ी में क्या कंज्यूमेबल्स गाइस, मैं तो नहीं लूंगा। बड़ा ही छोटा सा एड ऑन है, मेरे दो सौ रुपए बचते हैं तो मैं बचाऊंगा, मेरे को कोई कंज्यूमेबल्स में कुछ नहीं देना है, नट बोल्ट ये फलाना डिमका कुछ नहीं, मेरे को नहीं देना। आप लेना चाहते हो आप ले लो, मैं तो नहीं लेने वाला हूं। तो आज आते हैं टॉप थ्री कंपनीज। देखो गाइस, ऐसा बहुत सारी इंफॉर्मेशन है, जो ऐसा बहुत सारे पॉइंटर्स है जो मैं आपको बोल सकता हूं कि ये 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 मेरे हिसाब से मैंने आपको शेयर किया है कि मैं जब इंश्योरेंस खोज रहा था तो ये सब इंपॉर्टेंट चीजें मैंने ध्यान पे रखी थी, बिकॉज ये EV के लिए मैं इंश्योरेंस खोज रहा हूं, not for your normal combustion engine, right. So यहां पर अभी भी एक स्टिग्मा है, एक टैबो है कि यार इस EV के लिए हमें अलग से इंश्योरेंस करना पड़ेगा, तो यार वो होना नहीं चाहिए कायदे से। तो जैसी कंबशन वैसी EV इंश्योरेंस तो इंश्योरेंस है, जैसे जीरो डेप्रिसिएशन आपने ले लिया कायदे से सब कुछ कवर हो जाना चाहिए उसी में ही। बट ठीक है, स्कैम चल रहा है, हम बेवकूफ बन रहे हैं, अभी कुछ कर नहीं सकते। कोई पीआईएल फाइल करना चाहे तो करना चाहिए। I will be the I will be the first person to sign it, so count me in, there is a number at the bottom of your screen for that. Top three companies जो मेरे हिसाब से मैंने शॉर्टलिस्ट की है, नंबर थ्री पे एसबीआई, उन्होंने मेरे को पचास हजार या बावन हजार कोट किया है विथ ऑल दीज एड ऑन्स जो मैंने डिस्कस किया, विथ ऑल द फीचर्स जो मैंने आपको बताया वो। नंबर टू पर है आईसीआईसीआई ने मेरे को फोर्टी सेवन थाउजेंड कोट किया है for an IDV value of sixteen point one four lakhs for all three, right, ninety five percent depreciate देकर। तो उनके संग I am well covered with ICICI. But एक चीज जो उन्होंने मेरे को बोली उसके वजह से मैं उनको वन पे नहीं रख के टू पे रख रहा हूं, वो ये है कि उन्होंने मेरे को बोला कि Only and only in case of an accident, which means a collision, अपनी जो बैटरी है और मोटर जो है वो जीरो डेप्रिसिएशन का पार्ट बनता है। अगर रास्ते में चलते चलते कोई कंकड़ पत्थर, कील, कोई शार्प ऑब्जेक्ट से अगर कोरोजन आ गई तो वो उसे कवर नहीं करेंगे और यहाँ पर वो टू पे आ जाती है। बट अदरवाइज बहुत ही अच्छी कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी मेरे को ICICI. Guys you might say कि why not X Y Z company, बिल्कुल there are many and they all are good. In my for my choice ये तीन बेटर है। सो नंबर वन पे एक्को। एक्को का बड़ा सिंपल था, they were very clear of what they are offering me, they were very crisp in telling me अगर कुछ कंकड़ पत्थर शार्प ऑब्जेक्ट से आपकी बैटरी घिस भी जाती है, खराब भी जाती है, it will all be covered in that zero depreciation cover. So I was very confident and very happy and most probably I am gonna go with ACKO because उन्होंने जो कोटेशन मेरे को दिया है वो है फोर्टी थ्री थाउजेंड, सो वो भी कम है कंपेयर टू that. प्लस देखो एक्को और आईसीआईसीआई में डिफरेंस कहां पर है, एक्को नया है, उतनी रिलायबिलिटी नहीं है अभी, पुरानी है और काफी रिलायबल है, क्लेम सेटलमेंट परसेंटेज उनका अच्छा है। बट एक्को मैंने खुद यूज किया, मेरी एक वीडियो थी आई लिंक पे जाके आप देख लो, जिसमें आप लोगों ने बहुत प्यार दिखाया है। एक्को के बहुत बेनिफिट्स है guys, easy claim settlement process है, मैंने खुद फेस किया है और मुझे कोई भी हैसल फेस नहीं करनी पड़ी। Okay, so I am probably gonna go with ACKO, but then again I am swinging between ACKO and ICICI. इस बीच में देखो रॉयल सुंदरम मेरे को बहुत फॉलो अप कर रहा है, इट्स अ ग्रेट कंपनी, वो फॉलो अप कर रहे हैं, तो मैंने उनको अपने रिक्वायरमेंट्स बोले, if they can meet it great, otherwise most probably as I said it's gonna be ACKO. तो देखो गाइस, जैसा मैंने बोला ये मेरे नीड्स एंड रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से है, आपकी नीड्स एंड रिक्वायरमेंट्स क्या बोलती है ये आप बेटर समझोगे। Again if you need my guidance, if you need my help, suggestion, do feel free to book a consultation. There's a number at the bottom of your screen, or you can simply go to the web, my website, which is there in the description. Link आपको वहां मिल जाएगा. Book a consultation. I'll be more than happy to discuss all your options, not only the insurance, but कुछ भी EV को लेकर या कोई भी गाड़ी को लेकर आपको कोई भी हेल्प चाहिए, बंदा हाजिर है आपके लिए। ओके, सो आई होप मैंने मोस्ट ऑफ द चीजें कवर कर दी। आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी। अगर लगी है तो प्लीज उसे लाइक जरूर से कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए what are your thoughts. Once again thank you for all your love and support in my recent few videos. It is really really awesome and I am very motivated to get a lot of lot of more interesting EV related information for you. Also एक और बात बताना कि यार थोड़ा बहुत कंबशन इंजन को भी मैं मिस कर रहा हूँ यार। आई अपनी जो पेट्रोल और डीजल गाड़ियां हैं, कुछ नई गाड़ियों का जो लॉन्च होगा उसको हम जरूर से लेके आएंगे एटलीस्ट आपके लिए चैनल पर। Till then this is Nikhil signing off. I hope अभी तक आपने सब्सक्रिप्शन कर लिया हो और नहीं किया है तो नेक्स्ट टाइम कर लेना यार, बंदे को चांस देके देखो, लॉन्ग वे जाना है। टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर दिसंबर थर्टी फर्स्ट, भूले नहीं हो ना? All good, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, God bless, love you guys.